हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक सवाल है कि सबसे ज़्यादा गलतियाँ कौन करता है? देखो, वैसे गलतियाँ तो सारे इंसान करते हैं, इसलिए इंसानों को गलतियों का पुतला भी कहा जाता है। लेकिन मेरा ये मानना है कि गलतियाँ वो लोग करते हैं जो बोल्ड होते हैं, ब्रेव होते हैं, जो निडर होते हैं, बहादुर होते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि एक एक्सपेरिमेंटर, एक साइंटिस्ट जो होता है, वो सबसे ज़्यादा गलतियाँ करता है। क्यों करता है? क्योंकि जब वो एक्सपेरिमेंट करता है तो वो अलग अलग चीज़ों को ट्राई करता है और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई करने के दौरान गलती हो जाती है। और जब गलती होती है, फेलियर होती है, गलती होती है, गलतियाँ होती हैं, फेलियर होती है, उसके बाद तब जा कर के उन लोगों को अपना आउटकम मिलता है, उनको अपना एंड रिज़ल्ट मिलता है। अगर मैं आपको कहूँ कि आपकी कामयाबी आपकी गलतियों पर डिपेंड करती है तो आपके बिलीव करोगे? आपको ये अनबिलीवेबल लगेगा। लेकिन आपकी कामयाबी आपकी गलतियों पर डिपेंड करती है। कैसे? चलिए जानते हैं। वेल, सबसे पहले एक एग्जाम्पल को लेते हैं और बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है, वो है बल्ब की खोज किसने की थी? आप सबको पता है बल्ब की खोज थॉमस एल्वा एडिसन ने की थी और उसने नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार फेलियर होने के बाद तब जा कर के बल्ब का ईजाद किया था। लेकिन थॉमस एल्वा एडिसन नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार फेल कैसे हुए? उन्होंने नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार गलतियाँ की, तब जा कर के दस हज़ारवीं बार में उनको सक्सेस मिला। अगर सोचिए वो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार एक्सपेरिमेंट नहीं करते और उस एक्सपेरिमेंट में अगर गलतियाँ नहीं होती तो क्या लगता है कि आज ये दुनिया रोशन हो पाती? तो आपको क्या लगता है कि बल्ब बन पाता? बिल्कुल नहीं। The great scientist Albert Einstein कहते हैं कि जो गलतियाँ नहीं करते वो कभी कुछ नया सीख नहीं सकते। लेकिन बहुत ही दुख की बात है कि हमारे समाज में, हमारे देश में गलतियाँ करना एक बुरी, बहुत ही बुरी बात माना गया है, क्योंकि हम लोग उसी तरह से प्रोग्राम हुए हैं, चाहे वो फिर हमारे माँ बाप के पास हो, चाहे वो फिर हमारे स्कूल में हो। और सबसे बड़ा जो विलेन का रोल प्ले किया है इसमें, वो है हमारा एजुकेशन सिस्टम। क्योंकि हम लोग एजुकेशन सिस्टम में जब गलतियाँ करते हैं तो हम लोगों को पनिशमेंट मिलती है और जिसकी वजह से हम लोग नई चीज़ें सीख नहीं पाते और कुछ नया एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाते, क्योंकि जब एक बार गलती होती है तो ऊपर से डांट पड़ जाती है। और जब ऐसा करते करते हमारी एक प्रोग्रामिंग बन जाती है कि भाई गलतियाँ नहीं करनी, गलतियाँ करना बहुत बुरी चीज़ है, बहुत बुरी बात है।
और इसी वजह से कुछ नया इनोवेशन नहीं हो पाता। एक्चुअली जब हम लोग बच्चे थे, तब हम लोग परफेक्ट थे, क्योंकि हम लोग उस वक्त गलतियाँ करने से डरते नहीं थे। और जब अभी हमारी इतनी स्ट्रॉन्ग प्रोग्रामिंग हो चुकी है कि गलतियाँ करना बुरी बात है तो हम लोग कुछ नया से जल्दी सीख नहीं पाते। और बच्चे जो होते हैं, उनको गलतियों से कोई शर्म नहीं होती। उन लोगों को लाख कोई कुछ भी बोल दे, अगर उन लोगों को चलना है तो फिर वो चलेंगे, फिर चाहे वो हज़ार बार गिरें, फिर चाहे वो हज़ार बार गलती करें, कोई भी हंसे, कोई भी कुछ करें, वो नहीं रुकते। लेकिन हम लोगों को शर्म आ जाती है। हम लोग ये सोचते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। इससे रिलेटेड एक बहुत ही बेहतरीन कोट है कि mistakes are proof that you are trying, और मैं एक वर्ड ऐड कर रहा हूँ एंड ग्रोइंग। मतलब कि मिस्टेक्स ये सबूत हैं कि आप कुछ ट्राई कर रहे हो और आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। और अंत में ऑथर, स्पीकर और ब्लॉगर मार्क मैनसन के एक कोट से मैं इस बात को समाप्त करना चाहूँगा कि the key to self improvement and the key to success is to make plenty of mistakes but to never make the same mistake twice. मतलब कि सेल्फ इम्प्रूवमेंट और कामयाबी का जो चाबी है वो ये है कि आप बहुत सारी गलतियाँ करो और प्लेंटी ऑफ मिस्टेक्स करो, लेकिन आप सेम मिस्टेक को दोबारा मत दोहराओ, दोबारा मत करो। गलतियाँ करना अच्छी बात है, लेकिन अगर आप एक ही गलती को बार बार दोहरा रहे हो तो ये फिर बहुत बुरी बात है। तो यही है मेरी लाइफ का one of the biggest lesson. आपकी कामयाबी आपकी गलतियों पे डिपेंड करती है। आप जितने ज़्यादा नए मिस्टेक्स करोगे, आप उतने ज़्यादा लर्निंग्स लोगे और आप उतनी जल्दी आगे बढ़ोगे और कामयाब बनोगे। वेल देन, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.